हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को प्लगइन को Photoshop में आप प्लगइन को कैसे इंस्टॉल करना है और उसका यूज़ कैसे लेना है उसके बारे में बता रहा हूँ। अभी क्या है, पहले अभी एक एक इमेज लेता हूँ। अभी इस इमेज को क्या है, इसे नॉइज़ बहुत ज़्यादा है, अभी क्या है पिक्सल नॉइज़ बहुत है, तो इसको ठीक कैसे करना है उसके बारे में वो प्लगइन इंस्टॉल करके आपको बताता हूँ। तो इस फाइल को क्लोज करता हूँ। अभी इसको मिनिमाइज़ कर लो। अभी इधर क्या है, इधर एक फोल्डर है, उसको ओपन किया। इधर क्या है, सेटअप फाइल है, इसको डबल क्लिक करो, बोलना है, पॉजिटिव आंसर देना है, नेक्स्ट बोलता हूँ। इधर एक्सेप्ट द एग्रीमेंट बोलना है, नेक्स्ट बोलता हूँ, ब्राउज करके। अभी इसमें क्या है आपको इधर इधर एक्चुअली क्या है, इधर आपको ठीक से पाथ देना है। सो अभी क्या है, इधर सी ड्राइव में पहले इसको डबल क्लिक करो। इसके अंदर क्या है, प्रोग्राम फाइल्स। प्रोग्राम फाइल्स में आके अभी क्या है, इसको प्रोग्राम फाइल्स को ऐसे ओपन कर लेता हूँ। प्रोग्राम फाइल्स को ओपन करके इधर क्या है आपको प्रोग्राम फाइल ओपन हो गया। अभी प्रोग्राम फाइल्स ओपन होने के बाद इधर क्या है, इधर अडोब करके है। हाँ, इस अडोब को क्या है ऐसे ओपन करना है। आप एरो मार्क को क्लिक करेंगे तो भी ये क्या है ओपन हो जाता है। अडोब ओपन हो गया। अडोब ओपन होने के बाद इधर क्या है आपका, अभी Photoshop पर सी एस करके इसके अंदर लेना है मुझे। तो अभी सी एस में आया, सी एस के अंदर क्या है आपको प्लगइन्स ओपन करना है। ओके, इसको मैं नॉर्मली अभी फोल्ड करके और एक बार आपको दिखाता हूँ मैं। सो अभी क्या है सर, इधर पहले आपको क्या करना है, सी ड्राइव को ओपन करना है। सी ड्राइव में आने के बाद आपको प्रोग्राम फाइल्स में आना है। प्रोग्राम फाइल्स में आने के बाद आपको क्या है, अडोब में आना है। अडोब में आके अडोब के अंदर क्या है, Photoshop सी एस करके है। अभी इस इधर डबल क्लिक करता हूँ, ये ओपन हो गया। इसमें आके आपको क्या है, प्लगइन्स पे डबल क्लिक करके इसको फिल्टर्स को भी आप इधर बोल सकते हैं, आप इसको सिलेक्ट करके ओके बोल देंगे तो उसी पाथ में क्या है वो प्रोग्राम इंस्टॉल हो जाएगा। अभी इसको नेक्स्ट बोलता हूँ, नेक्स्ट बोलो, नेक्स्ट और एक बार नेक्स्ट बोलो, अभी इंस्टॉल कर दो आप, यानी ये क्या हो गया, इंस्टॉल हो गया। अभी इसको नेक्स्ट बोल के फिनिश कर देता हूँ। डायरेक्ट Photoshop में आके उसको ओपन करता हूँ। फिल्टर में आके आप क्या करो, इधर आपको बता रहा है वो नीट इमेज करके इंस्टॉल हुआ है। अभी क्या है, अभी जो वो नॉइज़ का इमेज था उस इमेज को अभी लेता हूँ। इस इमेज को क्या है, इधर है थोड़ा वाइड कर लो। अभी इसको क्या है, फिल्टर में आके नीट इमेज रिड्यूस नॉइज़ करके है, इसको क्लिक करता हूँ। क्लिक करके आप क्या करो, इसको एक बॉक्स लेता हूँ, इसे नॉइज़ फिल्टर सेटिंग पे क्लिक करो। क्लिक करके एक बॉक्स लेना है इसे, तो इधर क्या है आपको इधर प्रीव्यू बताएगा वो। अभी देखो इधर मैं इधर क्लिक करता हूँ तो पहले ऐसा था, अभी ऐसा हो गया। इस तरह क्या है इमेज उसका क्वालिटी चेंज हो रहा है। इसमें आपको ऐसे अभी थोड़ा ये ज़्यादा हुआ है, तो इसमें आप नॉइज़ लेवल है, नॉइज़ रिडक्शन अमाउंट है और शार्पनिंग अमाउंट है। इसमें आप ज़्यादा कम आपको जितना चाहिए वैसे आप सेट कर सकते हैं।
कौन सा भी अगर ज़्यादा नॉइस है इमेज तो आप इधर आके आप उसको ठीक कर सकते हैं। ओके, इतना करके क्या है अभी आप इसको ओके बोल देंगे तो अभी देखो इतना ऐसा था ऐसा चेंज हो गया। ओके, इसको अभी ओके बोल देता हूँ, अप्लाई बोल देता हूँ। अप्लाई बोलने से क्या हो गया, फुल फोटो को अप्लाई हो जाता है। अगर आपको सिलेक्टेड पोर्शन पे अप्लाई करना है तो आप क्या है पॉलीगॉन टूल से या पेन टूल से आप एडिट करके उतने ही पोर्शन को क्या है आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी इसमें थोड़ा ये ब्लर लग रहा है तो इसमें आप क्या करो, इमेज एडजस्टमेंट ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट में आता हूँ, आके इधर क्या करो आप थोड़ा इसका ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट क्या है एडजस्टमेंट कर लो आप। ओके, इस तरह क्या है इमेज को आप इमेज का क्वालिटी क्या है आप इम्प्रूव कर सकते हैं। अभी मैं रिवर्ट करके आपको बताता हूँ। एफ ट्वेल्व बोलने से क्या हुआ, रिवर्ट हो गया। अभी सिर्फ अंडू करके आपको दिखा रहा हूँ मैं आपको। ओके, इतना ज़्यादा डिफरेंस हो गया इसमें। ओके, इस तरह क्या है आप इसका यूज़ ले सकते हैं। इसी में अभी मैं और एक एक इमेज के इमेज को दिखाता हूँ आपको करके इस इमेज को लेता हूँ, लेके आप क्या करो इसको, अभी देखो इसमें बहुत ज़्यादा नॉइज़ है। ओके, इसको क्लीन कैसे करना वो आपको पता है, क्लोनिंग हीलिंग टूल से आप कर सकते हो। सो अभी क्या है इसको, पहले क्या है इसको थोड़ा इमेज एडजस्टमेंट ऑटो लेवल बोलता हूँ तो थोड़ा डेप्थ आया। सो बाद में इसको क्या है फिल्टर में आके नीट इमेज रिड्यूस नॉइज़ बोलता हूँ। बोलने के बाद क्या करना है इसको एक नॉइज़ फिल्टर सेटिंग में आके एक बॉक्स सेलेक्ट करो, थोड़ा जूम करके आप देखो, देखो अभी इधर ऐसा था ऐसा चेंज हो गया। इस तरह क्या है आप इसमें मैक्सिमम चेंजेस कर सकते हैं और भी चेंजेस आप कर सकते हैं, अलग अलग टूल्स है उसके बारे में आगे मैं आपको और भी वीडियोस देते देता जाऊंगा। इसको अप्लाई कर देता हूँ तो ऐसा हो गया। सो बाद में इसको क्या है इमेज एडजस्टमेंट है, इसमें क्या है ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट पे आके थोड़ा कॉन्ट्रास्ट वगैरह आप करेंगे तो मैक्सिमम एक रिजल्ट बन जाता है। बाद में इसको क्या है आप फिर से ठीक आप कर सकते हैं। अभी इसको मैं रिवर्ट करके आपको दिखाता हूँ ये एक्चुअली कैसा था। देखो इस तरह था, ऐसा हो गया। बाद में इस पर और थोड़ा वर्क करना है, वो कैसे करना है, क्लोनिंग हीलिंग वगैरह लेके करना है, वो आपको मैंने पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ। ओके, अगर इसमें आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।